नमस्कार दोस्तों, Pooja designs and Stiching में आपका स्वागत है। आज हम ब्लाउज की back neck design का वीडियो आपके साथ शेयर करने वाले हैं, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, मैंने लाइनिंग और मेन फैब्रिक की कटिंग के बैक पार्ट को इस तरीके से कटिंग करके रख लिया है। शोल्डर यहाँ रखे हैं मैंने। सबसे पहले मैं लंबाई बता देती हूँ, चौदह इंच रखी है, तेरह इंच तैयार है। शोल्डर है पाँच इंच, आर्म होल है साढ़े पाँच इंच और आठ इंच मैंने सीने का चौथा भाग लिया हुआ है और एक इंच हमने बैक साइड में डाट के लिए ली हुई है। अट्ठाईस इंच की कमर है इसमें। अब ये देखिए, सवा दो इंच पर मैं नेक की चौड़ाई पर निशान लगाने वाली हूँ और नीचे साढ़े नौ इंच पर और नीचे से तीन इंच पर हल्का सा इसको ब्रॉड रखना है और फिर उस पर हम एक बॉक्स बना देंगे। ये देखिए, बॉक्स बनाने के बाद हम जो नेक है उसको ड्रॉ करेंगे। राउंड नेक मैं इसमें बना रही हूँ। ये देखिए, आप अपनी मनचाही शेप यहाँ पर दे सकते हैं। चौकोर में भी ये जो डिज़ाइन हम बनाने वाले हैं वो बन सकती है और Matka gala में भी ये डिज़ाइन बन जाएगी। तो ये देखिए, लाइनिंग में पर इसी शेप पर मैं कटिंग कर लूँगी। बैक डार्ट पर हमने नॉचेस यहाँ पर लगा लिए हैं कि दोनों साइड। अब ये देखिए, मेन फैब्रिक को हल्का सा मार्जिन रखते हुए हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। सेंटर में अच्छे से उंगली से प्रेस करते हुए एक लाइन ड्रॉ कर ले बीच सेंटर में। ये देखिए, मैंने इसको और अच्छे से डार्क कर लिया है और दो दो इंच पर हम दोनों साइड सेंटर से दो दो इंच लेना है और दोनों साइड हमें मार्क करना है। जिस तरीके से मैंने मार्क किया है उस तरीके से मार्क करके आप सीधी लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। ये देखिए, अभी हमने इस पर लाइनिंग को अटैच नहीं किया है, विदाउट लाइनिंग हमें पहले डिज़ाइन बनानी है। अब ये देखिए, मैंने पट्टियाँ ली हुई हैं दो, सवा सवा इंच इनकी चौड़ाई है। चौड़ाई मेरे कैमरे में कवर नहीं हुई, मैं आपको बता देती हूँ। सवा इंच चौड़ाई दो दो पट्टी मैंने यहाँ पर ली हुई है और दोनों को हम यहाँ पर जॉइंट कर लेंगे। और जॉइंट करने के बाद ये देखिए, इस तरीके से फोल्ड करके हम इनको डोरी पलटते हैं उस तरीके से इस पट्टी को पलट लेंगे। पट्टी की चौड़ाई हमारी हाफ इंच रहेगी, हाफ इंच से भी हमें थोड़ा सा कम लेना है। इस तरीके से पूरी पट्टी हम यहाँ पर स्टिच कर लेंगे।
और एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम यहाँ पर कटिंग कर देंगे, क्योंकि हम इसको पलटेंगे तो ज़्यादा फैब्रिक होगा तो वो थोड़ा राउंड राउंड सा हो जाएगा, इसलिए बिल्कुल फ्लैट हमें पट्टी चाहिए यहाँ पर। तो ये मेरा एक्स्ट्रा फैब्रिक था तो मैं उन्हें उसको निकाल दिया है। और अब ने ये देखिए सुई की मदद से मैंने इसको पलट लिया है। कई वीडियो में मैंने आपको पलटना बताया हुआ कि किस तरीके से हमें पट्टी या डोरी पलटते हैं। तो ये देखिए अब हमें लूप्स यहाँ पर तैयार करनी है, उसके अंदर हम डोरी को निकाल सके इतना हमें उसकी चौड़ाई रखनी है। तो मैं डोरी को फोल्ड करके एक बार तो यहाँ पर हम डेढ़ डेढ़ इंच की लूप की कटिंग कर लेंगे, जो दोनों साइड में हमारे यहाँ पर लगेगी। जहाँ हमने ये देखिए ये मैंने डेढ़ डेढ़ इंच की लूप्स की कटिंग कर ली है। और ये जो लाइन ड्रॉ की हमने दोनों साइड दो दो इंच छोड़कर इस पर हम इसको अटैच करेंगे। इस तरीके से आप लाइनिंग रख लें। और ये हमने एक्स्ट्रा काटा था उसके नीचे आइडिया से लेके और फिर हमें लूप अटैच करनी है। ये देखिए यहाँ पर, क्योंकि हम बीच में कर देंगे तो वो जब हम सिलाई लगाएंगे लाइनिंग की तो वो क्या बीच में आ जाएगी, इसलिए आप अच्छे से मेजर करके ही लूप्स लगाएं। पाइपिंग से लूप हमारी लगभग पाव इंच नीचे होनी चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आप लगाएं। और सभी जो लूप्स हैं उनमें देखिए मैं एक एक इंच का निशान यहाँ पर लगा रही हूँ। एक एक इंच के गैप पर हमें यहाँ पर ये लगानी है। सभी को अच्छे से एडजस्ट करते हुए आप एक एक इंच की दूरी पर हमें लगाने हैं। ये देखिए एक साइड डोरी लूप्स हमने लगा लिए हैं। अब दूसरी साइड भी हमें सेम इसी तरीके से लगाना है। और ये देखिए बिल्कुल ये हमारी आमने सामने होनी चाहिए, ऊपर नीचे ना हो, इसलिए आप निशान लगा लें।
वही एक एक इंच की दूरी पर हमें इन्हें लगाना है, जैसे हमने इनके सामने वाली लगाई थी। ये हल्का हल्का सा जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट कर देंगे। ये देखिए ये लूप्स हमारी लग चुकी है। अब एक कपड़े, दो पीस हमें कपड़े के लेने हैं। जो हमारा सेंटर पार्ट है जहाँ हमने लूप्स लगाई है वो उतना ही लंबाई में बराबर हो और चौड़ाई में लगभग दोनों पीस हमारे तीन तीन इंच के होने चाहिए। ये देखिए सब पर मैंने तीन तीन इंच के इस तरीके से दो पीस ले लिए हैं और ये जो लूप्स हम यहाँ पर लगा रहे हैं उनकी ढाई ढाई इंच मैंने उनकी कटिंग की हुई है। जो साइड में लगाए थे वो हमारे डेढ़ इंच थे और ये मैंने ढाई इंच लिए हैं, क्योंकि हम इनको बीच में से फोल्ड करके फिर सेंटर में सिलाई लगाएंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर इनको बड़ा लिया है और एक एक इंच पर ही हमें इनको लगाना है। छः छः लूप्स हमने वहाँ लगाए थे तो छः छः हमें यहाँ लगाने हैं इसी में। इस चीज़ का आप काउंटिंग का और लंबाई चौड़ाई की जो जितनी दूरी होती है उसका हमें ध्यान लगा लगा कर ही ये लूप्स लगाने, आगे पीछे ये हमारे नए हों। अब ये देखिए दूसरा ये ये पीस है, ये मैंने लिया है, इसको मैं इसके ऊपर इस तरीके से रख दूंगी और जो पीछे हमारी सिलाई यहाँ पर दिख रही है, जो हमने लूप्स अटैच करे थे उस पर हमें ये पट्टी को जोड़ लेना है। ये देखिए इस तरीके से ये हमारे बिल्कुल सेंटर में आ गई है और इनको देखिए इस तरीके से बीच में से चौड़ा करके और हमें बिल्कुल दोनों साइड हमारी लूप तैयार हो जाए इस तरीके से सेंटर में हम इन दोनों के सिलाई लगानी है, इसलिए मैंने इनको बड़ा लिया था लंबाई में। अब ये देखिए बीच में हमें बराबर बराबर दोनों साइड लूप्स बन जाएं इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में सिलाई लगानी है।
देखिए इस तरीके से जो सभी लूप्स पर हम बीच में से दबाते हुए इनको सिलाई कर लेंगे तो दो दो लूप्स हमारी दोनों साइड यहाँ पर तैयार हो जाएंगी। ये देखिए अब हम दो दो इंच पर इधर भी दो इंच पर हम निशान लगाएंगे और उधर की साइड भी दो इंच पर निशान लगाएंगे। सेंटर से हमें मार्किंग करनी है बिल्कुल सिलाई पर टेप को रखते हुए। ये देखिए दो इंच पर इधर लगा लिया और दो इंच पर हमने इधर लगा लिया। अब हमें ये जो मेन पार्ट हमारा ये लेना है और ये देखिए बीच में से हम इसको कटिंग कर देंगे तो ये दो पार्ट हमारे अलग-अलग हो जाएंगे। और ये लूप्स को हम इस तरीके से ये देखिए मोड़ते हुए और इस पर सिलाई लगा लेंगे। हम जो कपड़ा है वो अंदर की साइड हमारा यहाँ पर दब जाएगा। दोनों साइड हमें इसी तरीके से सिलाई लगानी है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी ये लूप्स रेडी हो चुके हैं। अब जो हमने ये बीच वाला पार्ट तैयार किया था इस पर ये जहाँ हमने दो इंच पर लाइन ड्रॉ की थी उसी लाइन पर हमें ये जहाँ से हमने लूप्स को पलटा था उनको बिल्कुल बिल्कुल लाइन पर अच्छे से मिला के इनको रखना है और कुछ पिंस यहाँ पर लगा देनी है ताकि ये इधर उधर ना हो। ये देखिए और अब हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। दो इंच हमने बीच में से काटा था इसलिए दो इंच का पार्ट हमें बीच में जोड़ना है बिल्कुल, तभी हमारी जो मेजरमेंट है ब्लाउज की वो बिल्कुल सही रहेगी। जितना पार्ट हमें कट किया है उतना पार्ट ही हमें उसमें ऐड करना है।
ये देखिए दोनों साइड सिलाई लग चुकी है। लूप्स वाला पार्ट था हमारा वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। ये देखिए, और ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है अंदर की साइड उसको हम यहाँ पर कट कर देंगे। ये देखिए अब मैं यहाँ पर लाइनिंग लूँगी और उसको हम लाइनिंग को अटैच करेंगे। नॉर्मल हम जिस तरीके से लाइनिंग को अटैच करते हैं। और ये देखिए जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसको मैं यहाँ पर कट कर लूँगी। लाइनिंग को मैंने नेक से अटैच कर लिया है। और छोटे छोटे से कट्स यहाँ पर लगा लेने हैं ताकि अच्छे से पलटा जाए। ये देखिए नाखून से अच्छे से प्रेस कर लें सिलाई को चारों तरफ से और फिर इसको रॉन्ग साइड पर टर्न कर दें। ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लाइनिंग अटैच हो चुकी है हमारी। अब लाइनिंग के जो चारों तरफ हमें सिलाई लगानी है उससे पहले ये देखिए नेक पर अच्छे से नाखून से प्रेस करते हुए किनारे वाली सिलाई भी हम यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए किनारे वाली सिलाई यहाँ पर हम लगा रहे हैं। आप चाहे तो इससे पहले अच्छे से प्रेस कर लें और फिर किनारे वाली सिलाई भी लगा सकते हैं, उससे और अच्छी फिनिशिंग आएगी। अब ब्लाउज को चारों तरफ से लाइनिंग को और मेन फैब्रिक को अटैच करके एक्स्ट्रा कपड़े की हम यहाँ पर कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए मैंने चारों तरफ सिलाई लगा ली है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम यहाँ पर कट कर देंगे।
इससे बिल्कुल फिनिशिंग आती है हमारे ब्लाउज में। हम थोड़ा सा हमें एक्स्ट्रा रखना चाहिए कटिंग करते वक्त, ताकि कहीं से भी छोटा बड़ा हो तो वो वहाँ पर पूरा एडजस्ट हो जाए। और अब कमर पट्टी भी मैं यहाँ पर लगा दूँगी। नॉर्मल कमर पट्टी जिस तरीके से हम लगाते हैं, एक साइड से फोल्ड करके फिर उसको अटैच कर देते हैं और फिर नीचे की साइड उसको फोल्ड कर देते हैं। ये देखिए पलट के मैंने अंदर की साइड इसको फोल्ड कर दिया है और अब हम यहाँ पर बाद में इसमें तुरपाई कर लेंगे। मैं यहाँ पर कच्ची सिलाई लगा रही हूँ। और अब पीछे वाली जो दो डाट है हमारी, मैंने एक एक इंच इनकी चौड़ाई ली थी, तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर पीछे की दोनों डाट लगा लेंगे। ये देखिए दोनों डाट हमने यहाँ पर लगा ली हैं। अब हम पाइपिंग यहाँ पर लगाएंगे। मैंने उरे पट्टी यहाँ पर काटी हुई है, ये देखिए, और उसको एक साइड से फोल्ड कर लिया है पहले ही। और अब हम इसको उल्टी साइड से लगाएंगे जहाँ से लाइनिंग है। इधर से लगाने से जो आपको बेनिफिट रहेगा वो ये है कि हमें हमारी जो पाइपिंग होती है उसके कितनी मोटाई रखनी है उतना कपड़ा ही हमें दबाना है। अगर हम सीधी साइड से लगाते हैं तो लाइनिंग हमारी कितनी दबती है वो कहीं थोड़ी बहुत कम ज़्यादा भी हो जाती है। इसलिए बैक साइड से आप लगाएंगे तो आपकी जो पाइपिंग है वो एक सार आएगी, बहुत सुंदर बनके तैयार होगी, वो मोटी या जगह जगह से छोटी बड़ी नहीं होगी। तो ये देखिए अब इसको राइट साइड से हमें पलटते हुए और पाइपिंग तैयार कर लेनी है। पाइपिंग हमारी बिल्कुल गोल आ रही है और बिल्कुल एक साइज की यहाँ पर तैयार हो रही है। ये देखिए पाइपिंग मैंने यहाँ पर लगा ली है। अब मैंने सवा इंच की पट्टी यहाँ पर काटी हुई है और ये भी मेरी उरे पट्टी है, तो इसको मैं फोल्ड कर रही हूँ और फिर इसको हम यहाँ पर पलट लेंगे। ये देखिए पट्टी लगा ली है और सुई की मदद से उसको ये देखिए इस तरीके से मैं पलट लूँगी।
पूरी पट्टी को निकाल के प्रेस ज़रूर लगाएं, क्योंकि पट्टी रेब में हमने काटी हुई है तो अच्छे से ये फ्लैट हो जाएगी, तो तब ये लगाने में आसान भी रहेगी और फिनिशिंग भी हमारी यहाँ पर बढ़ जाएगी। तो प्रेस ज़रूर कर लें। मैंने पट्टी की प्रेस कर ली है और ब्लाउज पर ये देखिए इस तरीके से मार्क कर रही हूँ मैं, इस पर हमें ये पट्टी को अटैच करना है। एक साइड आप मार्किंग कर लें और दूसरी साइड इस तरीके से सेंटर में से पलट कर ब्लाउज को थपथपा के दूसरी साइड भी हमारा ट्रेस हो जाएगा। सेम डिफरेंस हमारा कुछ नहीं रहेगा इसमें, दोनों साइड सेम मार्किंग होगी और ये इजी भी रहता है। अभी देखिए ऊपर वाला जो धागा है वो मैंने यहाँ पर चेंज किया है येलो कलर का, क्योंकि ग्रीन में तो हमारा ऊपर से दिखेगा वो भद्दा लगेगा। और इसको जहाँ जहाँ हमने लाइन ड्रॉ की है उस पट्टी को उस पट्टी के सहारे सहारे चलाते हुए हमें यहाँ पर इसको जॉइंट करना है। ये देखिए जहाँ जहाँ मार्किंग है वहाँ घुमाते हुए पट्टी को फोल्ड करते जाएं। पट्टी की हमें एक किनारे पर सिलाई लगानी है और फिर जब पलट के ये यहाँ तक कंप्लीट हो जाएगी तो हमें दूसरी किनारे पर सिलाई लगानी है। पट्टी पर आप सेंटर पर कभी सिलाई ना लगाएं। अब ये देखिए दूसरी किनारे पर भी हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। और दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से पट्टी को लगाना है। ये घुमाते हुए अब ये देखिए पट्टी हमने एक साइड लगा ली है पूरी। जो लूप्स हैं उनमें मैं यहाँ पर गोल्डन कलर की डोरी डाल रही हूँ। क्रॉस में हमें ये डोरी डालनी है।
आप चाहें तो यहाँ पर कपड़े की जो कंट्रास्ट वाला कलर है उसकी डोरी बनाकर भी यहाँ पर आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर रेडीमेड जो डोरी आती है गोल्डन की, वो मैं यहाँ पर इसमें डाल रही हूँ। तो ये देखिए सेंटर पे हमारे डबल डबल लूप्स हैं, तो दोनों साइड हमारी इसमें डोरी की डिज़ाइन बनने वाली है। बहुत खूबसूरत ये डिज़ाइन बनेगी। आप बनाकर इसको ज़रूर ट्राई करें और ये सुंदर भी बहुत लगती है और इजी भी है। ये देखिए इस तरीके से क्रॉस में करते हुए ये देखिए सेम इसी तरीके से हमें दूसरी साइड भी डोरी डाल लेंगे। ये मैंने डाल ली है और नीचे हम यहाँ पर टसल्स लगाने वाले हैं। तो ये देखिए मैंने एक साइड यहाँ पर टसल्स लगा ली हैं और दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से टसल्स लगानी है। दो मैंने स्क्वायर पीस लिए हुए हैं, इनको बीच में से हमें फोल्ड कर लेना है और डोरी के बीच में सेंटर में इस तरीके से डोरी को रखते हुए यहाँ से हल्का सा इसको पलट लें ताकि वो नोक सी हमारी ना बने। और इस तरीके से सिलाई लगाते हुए इसको हम पलट लेंगे और एक सुंदर सी टसल्स तैयार हो जाएगी। दोनों को हमें इसी तरीके से बनाना है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और वीडियो को Like Share करें। तो ये देखिए दोनों टसल्स हमारी यहाँ पर लग चुकी हैं। इस तरीके से ये डिज़ाइन हमारी कंप्लीट होती है। डिज़ाइन का फाइनल लुक है। अगर आपको ये मेरी डिज़ाइन अच्छी लगी तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें, वीडियो को Like Share करें। Thank you for watching.